हेलो दोस्तों, Drishti IAS के Indepth प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम यहाँ पर मैंग्रोव वन, मैंग्रोव वन इस दुनिया में, पारिस्थितिकी में या जलवायु परिवर्तन के लिहाज से कितने महत्वपूर्ण हैं, इसी बारे में चर्चा करने वाले हैं। यानी आज का हमारा विषय क्या होगा, आखिर क्या है mangrove alliance for climate, जिसे मैक के रूप में भी जाना जा रहा है। तो अभी हमने चर्चा भी की थी, पिछले कुछ एपिसोड्स इसमें आए हुए हैं, दृष्टि के कई प्रोग्राम भी आए हुए हैं। यानी COP 27 का बीते दिनों आयोजन किया गया 8 नवंबर को, जब COP 27 का आयोजन किया गया तो इस इसी आयोजन में बहुत सारे देशों ने, जिसमें कौन सा देश शामिल है, संयुक्त अरब अमीरात, Indonesia, भारत, इन सभी देशों ने आपस में मिलकर एक अलायंस शुरू किया है जो क्लाइमेट के लिहाज से महत्वपूर्ण है। इस अलायंस का नाम क्या रखा गया है, mangrove alliance for climate. यानी जलवायु को ध्यान में रखते हुए मैंग्रोव को लेकर एक गठबंधन की शुरुआत की गई है, जिसकी लॉन्चिंग 8 नवंबर को की गई है। तो आज का सेशन हमारा इसी अलायंस पर आधारित होगा कि आखिर यह अलायंस क्या है। आइए देखते हैं सबसे पहले कि इसके संदर्भ में हम किन किन बिंदुओं पर चर्चा करने वाले हैं, यानी आज के हमारे बिंदु कौन कौन से होंगे। तो सबसे पहले देखेंगे कि यह खबर क्या है, कहाँ पर प्रकाशित की गई है। इसके बाद देखेंगे कि आखिर यह चर्चा में क्यों आ गया है। फिर समझेंगे कि क्या है mangrove alliance for climate, यानी जलवायु के लिहाज से मैंग्रोव गठबंधन क्या है। इसके बाद जानेंगे कि मैंग्रोव क्या है और मैंग्रोव का इतना महत्व क्या है, या मैंग्रोव वनों का इतना महत्व कहाँ से आ गया है, क्यों है। इसके बाद जानेंगे मैंग्रोव की वर्तमान स्थिति को, वर्तमान लेवल पर या एशिया के लेवल पर हम देखेंगे कि मैंग्रोव की स्थिति क्या है, भारत में मैंग्रोव की स्थिति क्या है। फिर जानेंगे आज के सेशन पर आधारित एक प्रश्न को। वह प्रश्न प्रीलिम्स के लेवल पर होगा, जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं खबर, और खबर में चलने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। Drishti IAS ने आईएएस 2023 को ध्यान में रखते हुए, यानी आईएएस प्रीलिम्स 2023 को ध्यान में रखते हुए एक नए कोर्स की शुरुआत की है। यह कोर्स ऑनलाइन मोड में शुरू किया जा रहा है, जिसकी खास विशेषता क्या है कि इसे दृष्टि लर्निंग ऐप पर ही शुरू किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 4 नवंबर से हो चुकी है। आप इसका लाभ लेने के लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर है nine three one one four zero six four four one. क्योंकि इसकी क्लासेस शुरू हो गई हैं तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके और भी जानकारी इससे ले सकते हैं। बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ। सबसे पहले देखेंगे खबर। खबर बहुत सारे न्यूज़ न्यूज़पेपर्स में प्रकाशित की गई है, इसे हमने इंडियन एक्सप्रेस से लिया है। खबर क्या है? What is the mangrove alliance for climate which India joined at COP 27? यानी बीते COP 27 का जो आयोजन हुआ है उसमें India ने इस अलायंस में अपनी भागीदारी निभाई है। तो आज के सेशन पर हम यही जानेंगे कि mangrove alliance for climate आखिर है क्या और यहाँ पर मैंग्रोव क्या है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि यह चर्चा में क्यों आ गया है।
तो इसकी चर्चा में होने का मुख्य कारण क्या है कि बीते 8 नवंबर को COP27 का आयोजन किया गया। इसका आयोजन क्यों किया गया, इसका आयोजन किस लिहाज से किया जाता है? संयुक्त राष्ट्र के जलवायु शिखर सम्मेलन के लिहाज से इसका आयोजन किया जाता है, जिसे Conference of Parties के रूप में जाना जाता है। यह इस वर्ष इसका 27वां सत्र था, यानी COP 27 इसीलिए इसे कहा जाता है क्योंकि यह इस वर्ष इसका 27वां संस्करण था, यह 27वां सत्र था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? इसका आयोजन किया गया मिस्र के Sharm El-Sheikh में इसका आयोजन किया गया और इसी आयोजन के तहत निकलकर सामने आया MAC, mangrove alliance for climate. तो आगे के सेशन में हम इसे मैक से ही संबोधित करेंगे, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। तो इसी में निकल कर आया क्या मैक। क्यों इसे सामने लाया गया? तो इसे भारत को इसमें भागीदारी के रूप में शामिल करके इसे लॉन्च किया गया है, जिसे यूएई ने Indonesia के साथ मिलकर लॉन्च किया है। इन दोनों देशों ने भारत के साथ साथ अन्य भी देशों को शामिल किया है, जैसे Sri Lanka, ऑस्ट्रेलिया, जापान, स्पेन। ये सभी देश एक भागीदारी के रूप में इसको यहाँ पर इन्होंने इनकी शुरुआत की है। इसकी शुरुआत का मुख्य उद्देश्य क्या है? दरअसल इस अलायंस को बनाने का मुख्य उद्देश्य है जलवायु परिवर्तन के लिहाज से जो घटनाएं घटित हो रही हैं उनके क्षेत्र में मैंग्रोव कितने महत्वपूर्ण हैं या मैंग्रोव वन कितने महत्वपूर्ण हैं, कितने इनके एरिया को यहाँ पर विस्तारित किया जाए, ये कैसे कार्बन को अवशोषित करने में यहाँ पर सहायक हैं ताकि वातावरण को सुरक्षित बनाया जा सके, इसके महत्व को दुनिया में या प्रत्येक व्यक्ति तक इसे पहुंचाना, यह इसका मुख्य उद्देश्य बताया जा रहा है। यानी यह कदम भारत के कार्बन sink को बढ़ाने के लक्ष्य के रूप में भी देखा जा रहा है, क्योंकि भारत इसमें शामिल हो गया है। तो हमने देखा यह चर्चा का बिंदु क्यों रहा है, यह इतना महत्वपूर्ण क्या है, यह चर्चा में क्यों रहा है। अब हम समझेंगे कि आखिर mangrove alliance for climate है क्या, जिसकी शुरुआत अभी बीते दिनों की गई है। यह क्लाइमेट अलायंस आखिर क्या है या यह Mangrove Alliance क्या है जो क्लाइमेट के लिहाज से शुरू किया गया है। सबसे पहले जानें कि इसकी शुरुआत किन दो देशों ने की है और किन देशों को भागीदार बना के यहाँ पर की गई है। तो इसकी शुरुआत संयुक्त अरब अमीरात और Indonesia के नेतृत्व में शुरू की गई है। यह एक पहल है, किस पहल के रूप में देखा जा रहा है इसे, ताकि यहाँ पर जलवायु से संबंधित जो घटनाएं घटित हो रही हैं उन्हें कम किया जा सके। इसमें और कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें भारत, Sri Lanka, ऑस्ट्रेलिया, जापान और स्पेन शामिल हैं। लेकिन यह पहल किन दो देशों के बीच की है? संयुक्त अरब अमीरात की और Indonesia की। इन दोनों के नेतृत्व में यह पहल शुरू की गई है, जिसमें भागीदार के रूप में इन देशों को शामिल किया गया है। इसका मुख्य मकसद क्या है? ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के समाधान के रूप में मैंग्रोव को देखना, यानी मैंग्रोव कैसे जलवायु परिवर्तन को के लिहाज से महत्वपूर्ण है या ग्लोबल वार्मिंग को कम करने में कैसे अपना सहयोग दे सकते हैं, मैंग्रोव कैसे इस क्षेत्र में यहाँ पर महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं, इस लिहाज से इसकी शुरुआत की गई है।
मैक यानी ये जो अलायंस शुरू किया गया है मैंग्रोव को लेकर दुनिया भर के लोगों को शिक्षित करने और लोगों में इसके प्रति जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए ही इसकी शुरुआत की गई है। यदि हम इसके अन्य बिंदुओं को जानें, यूएई ने COP 26 में अपना एक लक्ष्य रखा था। उस लक्ष्य में उसने कहा था कि यूएई वर्ष 2030 तक 100 मिलियन अपने मैंग्रोव कवर को बढ़ावा देगा, यानी मैंग्रोव कवर को 100 मिलियन को बढ़ाने की बात उसने कही थी कब के लिए? वर्ष 2030 तक के लिए। इसी लिहाज से उसने cop, अभी COP 27 में क्या कहा है? उसने कहा है कि वह अगले दो महीनों में तीन मिलियन मैंग्रोव को बढ़ाने का इरादा रखता है या मैंग्रोव वनों को लगाने का इरादा रखता है। इसी लिहाज से इसकी शुरुआत भी की गई है। मैक के बारे में यदि समझें तो यह एक अंतर सरकारी संगठन है, यानी यहाँ पर कोई बाध्यता नहीं है। यहाँ जो पार्टीज हैं वही अपने लिए सारे रूल्स रेगुलेशंस बनाएंगे और इसका खुद से संचालन करेंगे। इसके बाद यह भी जान सकते हैं कि सदस्यों इस पूरे अंतर सरकारी संगठन में सदस्यों को जवाबदेह ठहराने के लिए कोई वास्तविक जांच और संतुलन नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो पार्टियां हैं, जो भी पार्टियां इसमें अभी हमने जिनके बारे में चर्चा भी की, वे पार्टियां स्वयं मैंग्रोव की प्लांटिंग और रिस्टोरिंग के संबंध में अपनी प्रतिबद्धताओं को तय करेंगे और अपनी समय सीमा को भी तय करेंगे कि वे कितनी समय सीमा में कितने कवरेज को बढ़ा सकते हैं मैंग्रोव के, और मैंग्रोव को किन किन क्षेत्रों में अधिक बढ़ावा दिया जाना चाहिए, कैसे मैंग्रोव यहाँ पर पारिस्थितिकी जैव विविधता को बनाने में और जलवायु परिवर्तन में सहयोगी होंगे। इसके साथ ही इनका मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी इस अलायंस को बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है, क्योंकि इसमें जो देश शामिल हैं वे कहीं ना कहीं मैंग्रोव की एक बड़ी मात्रा रखते हैं, मैंग्रोव वनों की एक बड़ी मात्रा को रखते हैं। तो इन देशों का मुख्य उद्देश्य क्या है या इस अलायंस का मुख्य उद्देश्य क्या है, इसमें ये सभी देश अपने विशेषज्ञों को एक साथ लाकर जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं मैंग्रोव के संबंध में, जो नई नई नीतियां हैं, पॉलिसीज हैं, उनको शेयर करना, इसके साथ ही तटीय क्षेत्रों के शोध, प्रबंधन और उनकी सुरक्षा को लेकर एक दूसरे से जो भी सूचनाएं हैं उनको सूचनाओं का आदान प्रदान करना और एक दूसरे को समर्थन करना इस अलायंस का मुख्य उद्देश्य बताया जा रहा है। तो ये तो हमने देखा इस अलायंस के बारे में। अब हम देखेंगे कि आखिर मैंग्रोव क्या है और इनका महत्व क्या है, यानी मैंग्रोव वन क्या कहलाते हैं और इनका महत्व किन किन वजहों से काफी यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि देखेंगे मैंग्रोव को, तो मैंग्रोव यदि हम सामान्य भाषा में समझें तो मैंग्रोव छोटी छोटी झाड़ियां या पौधे होते हैं जो या तो दलदली वाले इलाके में या खारे पानी मीठे पानी वाले सम्मिश्रण वाले क्षेत्र में या दलदली वाले क्षेत्र में या कह सकते हैं खारे पानी वाले क्षेत्र में ये उगते हैं। तो इन्हें ही कहा जाता है मैंग्रोव। इनकी खास विशेषताएं कि छोटे छोटे होते हैं।
और पानी में इनकी जड़ होती है। तो मैंग्रोव के बारे में यदि हम समझें तो यह एक छोटा पेड़ झाड़ी है जो समुद्र तट के किनारे उगता है। इसकी जड़ें अक्सर पानी के नीचे नमकीन तलछट में होती हैं, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा भी की। इसके अलावा यदि देखें तो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या क्या है इसकी, यह लवणीय वातावरण में कम ऑक्सीजन में भी जीवित रह लेते हैं। तो हम जानते हैं जब ये कम ऑक्सीजन में जीवित रह लेते हैं, इसका मतलब ये ऑक्सीजन कम मात्रा में लेते हैं, यानी वातावरण में ऑक्सीजन की यहाँ पर उपलब्धता पर्याप्त मात्रा में होती है। तो जब ये ऑक्सीजन कम मात्रा में लेते हैं तो इसका मुख्य और सबसे बेहतरीन कार्य है कि ये CO2 का वातावरण से अवशोषण करते हैं। तो ये एक कार्बन सिंक के रूप में भी जाने जाते हैं, इसलिए मैंग्रोव कवरेज बढ़ाना काफी महत्वपूर्ण देखा जा रहा है। इसके अलावा मैंग्रोव वर्षों से संरक्षणवादियों का ध्यान केंद्रित करते रहे हैं, क्योंकि अभी हमने चर्चा भी की क्योंकि ये इतने महत्वपूर्ण हैं। तो जो पर्यावरणविद हैं या संरक्षणवादी हैं, क्योंकि मैंग्रोव का कवरेज देखा जा रहा है, वैश्विक लेवल पर भी देखा जा रहा है कि कम हो रहा है, क्योंकि विकास जैसे ही बढ़ता जा रहा है तो लोग जंगल या पेड़ पौधे ऐसी जगहों को काट रहे हैं, जो ग्लेशियर्स बढ़ रहा है तो समुद्री स्तर बढ़ रहा है, तटों का जो कटाव है वह बढ़ रहा है, तटों के कटाव बढ़ने से मैंग्रोव पर हानिकारक असर पड़ा है। और जब मैंग्रोव वन की हानि हुई है तो इसलिए संरक्षणवादी इनकी इसकी ओर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं कि मैंग्रोव वनों का कवरेज हमें बढ़ाना चाहिए। वैश्विक जलवायु संदर्भ में इसके महत्व को कम करना काफी मुश्किल है, क्योंकि अभी हमने चर्चा भी की कि इतने महत्वपूर्ण हैं, ऑक्सीजन इन्हें कम मात्रा में चाहिए होती है, इसके साथ ही ये कार्बन का अवशोषण भी करते हैं और वर्तमान स्थिति जलवायु परिवर्तन के लिहाज से काफी नकारात्मक दृश्यों को दिखा रही है, इसलिए यहाँ पर मैंग्रोव वन काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आइए देखते हैं इनके महत्वों के बारे में कि इतने आखिर महत्वपूर्ण क्यों हैं। तो सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है इसकी, यह पारिस्थितिकी लिहाज से काफी स्थिर है, यानी पारिस्थितिकी को स्थिर करने में, इसकी स्थिरीकरण में मैंग्रोव का काफी महत्वपूर्ण रोल होता है। वह कैसे? पारिस्थितिकी रूप से मैंग्रोव मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं और मिट्टी को उपजाऊ बनाने के साथ ही उसकी क्षमता को बनाए रखने में ये काफी महत्वपूर्ण होते हैं। तो जिस क्षेत्र में ये पाए जाते हैं वहाँ की जो मिट्टी है काफी उपजाऊ होती है, क्योंकि यह जीव जैव विविधता से उच्च क्षेत्र माना जाता है। तो जहाँ पर जैव विविधता अधिक होगी वहाँ कई प्रकार के जीव जंतु पाए जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसे छोटे छोटे जीव जंतु भी पाए जाते हैं जो मिट्टी को उपजाऊ बनाने में यहाँ पर सहायक होते हैं। इसके अलावा एक और इसकी मुख्य विशेषता है तटीय स्थिरीकरण। क्यों तटीय स्थिरीकरण? क्योंकि मैंग्रोव वन समुद्री तट को स्थिर बनाने में काफी महत्वपूर्ण होते हैं। यहाँ पर आने वाली जो भी समुद्री लहरें हैं, धाराएं हैं, तूफानी लहरें हैं या ज्वार हैं, जो समुद्री के कटाव को यहाँ पर बढ़ावा देती हैं, तो मैंग्रोव वन यदि वहां पर होते हैं या छोटी-छोटी झाड़ियां वहां पर होती हैं तो ये इस कटाव को कम करने में महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। इस वजह से यहाँ पर ये तटीय स्थिरीकरण का कारण बनते हैं। इसके अलावा ब्लू कार्बन के लिए भी इसे जाना जाता है, क्योंकि कार जो मैंग्रोव वन होते हैं उसमें छोटे-छोटे पत्ते जब झड़कर इसमें गिरते हैं तो ये यहाँ पर नीचे दब जाते हैं, जो ब्लू कार्बन का सोर्स कहलाते हैं। इसलिए यहाँ पर मैंग्रोव को इस लिहाज से भी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके अन्य महत्वों की बात करें तो यह जल शोधन का भी कार्य करता है। हम जानते हैं कि क्या कोरल रीफ।
और समुद्री घास, ये दोनों काफी महत्वपूर्ण होते हैं। जलवायु परिवर्तन में कोरल रीफ को काफी नुकसान पहुंच रहा है, जबकि कोरल रीफ हमारे पूरे वातावरण के लिए महत्वपूर्ण मानी जाती है, समुद्री वातावरण के लिए महत्वपूर्ण मानी जाती है, समुद्री घास भी महत्वपूर्ण मानी जाती है और ये एक ऐसे क्षेत्र में पाई जाती है जहां पर पानी साफ हो। तो इन दोनों की स्वस्थता को देखते हुए या इनको स्वस्थ रखने के लिए पानी को पानी के शोधन के लिए मैंग्रोव वन काफी महत्वपूर्ण माने जाते हैं, क्योंकि मैंग्रोव वनों की जो जल शोधन क्षमता है वह काफी अच्छी होती है और ये यानी कोरल रीफ और समुद्री घास इसी पर निर्भर होते हैं, जो पोषक तत्वों को अवशोषित करके पानी की गुणवत्ता में सुधार करते हैं एवं हानिकारक शैवालों को बढ़ने से रोकते हैं। इस वजह से इन्हें जल शोधन के लिए भी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके अलावा एक अन्य विशेषता है जैव विविधता को बढ़ावा देना। जैव विविधता को कैसे बढ़ावा देना? जहां पर मैंग्रोव वन पाए जाते हैं वहां पर बहुत छोटे-छोटे जीव जंतु निवास करते हैं। तो जब यहाँ पर बहुत ज्यादा जीव जंतु निवास करते हैं, छोटी से बड़ी मात्रा, चूंकि ये खाद्य जाल के रूप में भी कार्य करते हैं, तो यहाँ हर प्रकार के जीव जंतु निवास करते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि ये पक्षियों, मछलियों, अकशेरुकी स्तनधारियों और पौधों जैसे वन्यजीवों को आवास और आश्रय प्रदान करते हैं और यहीं पर जैव विविधता के लिहाज से सभी प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके अलावा यदि हम इनके अन्य महत्वों की बात करें तो हमने अभी चर्चा भी की खाद्य जाल के रूप में। तो जैसे ही यहाँ जहाँ पर यह पाए जाते हैं, जहाँ मैंग्रोव वन होते हैं, वहाँ मछलियों का उत्पादन भी अधिक होता है, छोटे-छोटे जीव जंतुओं जंतुओं का उत्पादन भी अधिक होता है। तो ये छोटे-छोटे जीव जंतु जिन्हें मछ-, मछली खाती है और फिर मछली बाद में मछुआरों के लिहाज से महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो यानी यहाँ पर मत्स्य पालन भी होता है, इस लिहाज से भी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। लेकिन इसके कई नकारात्मक परिणाम भी देखने आए हैं। अत्यधिक मत्स्य पालन से मैंग्रोव वन प्रभावित हो रहे हैं, अत्यधिक भूकंप, बाढ़ आदि आने से, या हम देखें कि तटों का अत्यधिक कटाव होने से, यहाँ पर समुद्री लेवल के बढ़ जाने से क्या हो रहा है, मैंग्रोव वन यहाँ पर प्रभावित हो रहे हैं, नकारात्मक रूप से प्रभावित हो रहे हैं। इसलिए वैश्विक लेवल पर जो इनिशिएटिव चल रही हैं, चाहे, चाहे वो ब्लू कार्बन इनिशिएटिव हो या फिर यूनेस्को के द्वारा जो वर्ल्ड हेरिटेज शामिल किए जाते हैं, जिसमें मैंग्रोव वनों को भी शामिल किया जाता है, जिसका एक एग्जाम्पल है भारत का सुंदरबन। भारत का सुंदरबन दरअसल पूरी दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव वनों में से एक माना जाता है। यहाँ तक भी माना जाता है कि यह दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन कवरेज रखता है। इसके अलावा भारत की यदि दूसरे नंबर की बात करें, जो वैश्विक लेवल पर ना जाकर भारत की बात करें, तो भीतरकनिका वह क्षेत्र है जो काफी महत्वपूर्ण मैंग्रोव वनों के रूप में भी जाना जाता है। इसके अलावा गोदावरी कृष्णा के आसपास वाले क्षेत्र भी मैंग्रोव वाले क्षेत्र कहलाते हैं भारत के लिहाज से। तो आइए सबसे पहले अब हम देख लेते हैं कि आखिर पूरी दुनिया में इनकी स्थिति क्या है या मैंग्रोव वनों की वर्तमान स्थिति अभी क्या है? तो यदि हम बात करें दक्षिण एशिया के लिहाज से, तो दक्षिण एशिया में विश्व स्तर पर मैंग्रोव व्यापक क्षेत्र में पाए जाते हैं, यानी दक्षिण एशिया मैंग्रोव के लिहाज से रिच क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, जिसमें Indonesia पूरे यानी कुल मैंग्रोव का वन फिफ्थ हिस्सा रखता है, यानी पांचवा हिस्सा क्या रखता है, Indonesia रखता है। तो आप इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है ये, आप समझ सकते हैं कि पांचवा हिस्सा यदि Indonesia रखता है और Indonesia इस अलायंस में शामिल भी है, तो यहाँ पर Indonesia काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। भारत की बात करें तो भारत में दक्षिण एशिया की मैंग्रोव आबादी का लगभग तीन प्रतिशत हिस्सा है, जिसमें सुंदरबन भी आता है, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा भी की। इसके अलावा भीतरकनिका, यदि अन्य चीजों की या अन्य जगहों की बात करें जहां पर भारत में मैंग्रोव वन है, तो उसमें पश्चिम बंगाल में सुंदरबन, जिसके बारे में हमने चर्चा की, अंडमान क्षेत्र, गुजरात में कच्छ और जामनगर क्षेत्रों में भी पर्याप्त मात्रा में मैंग्रोव कवर यहाँ पर मौजूद हैं। तो आज के सेशन में हमने मैंग्रोव, भारत में मैंग्रोव और मैंग्रोव को लेकर जो नया अलायंस शुरू किया गया है इसके बारे में हमने चर्चा की है। आइए देखते हैं आज के सेशन पर आधारित आज का हमारा सवाल। सवाल क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन मैंग्रोव वन के संदर्भ में सही है या है? कथन क्या है, पोषक तत्वों को अवशोषित करके पानी की गुणवत्ता में सुधार करने में सहायक होते हैं। दूसरा कथन है, कुल मैंग्रोव का पांचवा हिस्सा Indonesia में है। कूट है, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। इसके साथ ही Drishti IAS ने अपना नया एक चैनल शुरू किया है, Drishti IAS शॉर्ट्स। दरअसल इसमें एक मिनट में काफी महत्वपूर्ण जानकारियां दी जाती हैं, तो Drishti IAS के शॉर्ट्स के चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।